हे गाइस, वेलकम अगेन, बहुत बहुत स्वागत है। और यहाँ पर सबसे बड़ा ट्रेजेडी क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में देखने को मिल गया गाइस। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लूना terra जो है, terra luna, वो यहाँ पर तकरीबन पंचानवे परसेंट यहाँ पर डाउन आ चुका है और पूरी तरीके से ये फॉल हो चुका है। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं जिसे आपको समझना पड़ेगा कि आखिर ये ऐसा हुआ क्यों और क्या एक राइट टाइम हो सकता है कि आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल में बात करने वाला हूँ, सो प्लीज़ इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितने भी अपडेट्स हैं आप तक मिले सबसे पहले। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले बात करना चाहेंगे गाइज इसके डाटा के बारे में और इसके चार्ट के बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग चलते हैं terra का जो प्राइस है कॉइन मार्केट कैप पर, वहाँ पे हम लोग देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर स्टेबल प्राइस रहता है इस कॉइन का। तो आप ये विद इन सेवन डेज का डाटा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और एक, एक दिन का डाटा को देखते हैं सबसे पहले, और एक दिन में जो डाटा है कल तक इसका प्राइस तकरीबन आधा यहाँ पर डाउन हो चुका था, आधा से ज़्यादा गिर चुका था। और ये वापस फिर एक ही दिन के अंदर में ये सिर्फ अभी दो डॉलर के आसपास, यानी कि तकरीबन एक पॉइंट सत्तर डॉलर, यानी कि तकरीबन दो डॉलर के आसपास में आकर के रुका है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है और बहुत सारी बातें हैं जो यहाँ पर हम लोग बात करना चाहेंगे। कुछ तो यहाँ ये भी बता रहे हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा फंड फैलाने की कोशिश की गई है, जो उसके बज-, उसके वजह से भी यहाँ पर ये पूरी तरीके से डाउन हुआ है। तो क्या यहाँ पर इसमें इन्वेस्ट करना सही होगा, क्या यहाँ से ये रिकवर कर सकता है या नहीं कर सकता है, उस बारे में भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर बहुत सारे अपडेट्स है terra से रिलेटेड, उसके बारे में ही यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पर एक जो ट्वीट है वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा निश्चल सेठी जी का। यहाँ पर निश्चल सेठी जी को यहाँ पर कुछ इसमें थोड़ा सा फिशी नज़र आया है। इन्होंने terra से रिलेटेड में एक ट्वीट किया था, trying to better understand the Terra situation. Terra का जो मार्केट कैप है वो 4.6 बिलियन था एट अ दैट टाइम, और terra यूएसडी जो इसका आप कह सकते हैं स्टेबल कॉइन है उसके बारे में बात हो रही है, उसका जो मार्केट कैप था वो 13.9 बिलियन था। उसके बाद क्या इतना ज़्यादा गिर जाना, क्या ये लगता है कि इसके प्राइस को स्टेबल करने के लिए कहीं यहाँ से जो अमाउंट है वो निकाल करके इधर तो नहीं डाला जा रहा है? तो ये एक फिशी सब्जेक्ट था, सब समझने की बात थी। जब यहाँ पे terra फॉल हो रहा था तो इसके स्टेबल कॉइन को कहीं स्टेबल करने के लिए इसकी जो लिक्विडिटी है कहीं वो यहाँ पर यूज़ नहीं हुई है। वो यहाँ पर निश्चल सेठी जी का कुछ ऐसा कहना है। इन्होंने यहाँ पर ये भी बताया कि आई एम मिसिंग समथिंग और इट्स ट्रू. यहाँ पर ये क्लियरली ये कुछ बताना भी चाह रहे हैं और लेकिन थोड़ा सा क्लूलेस यहाँ पर लोगों को रख दिया है। सो ये चीज़ें आप भी समझ सकते हो कि हुआ क्या है एक्चुअली में। और उसके बाद हम लोग यहाँ पर चलते हैं, इनके जो फाउंडर हैं डो नौ स्टेबल कॉन करके एक है। तो इनके ट्वीट पर आपको देखिए सबसे पहले बहुत ज़्यादा नज़र रखने की ज़रूरत है। यहाँ पर ये किस तरह की बातें कर रहे हैं और क्या कुछ कर रहे हैं। तो इन्होंने यहाँ पर बताया है कि close to announcing recovery plan, यानी कि ये लोग यूएसटी को जो है वो यहाँ पर रिकवर करने का प्लान कर रहे हैं और उन्होंने जो कम्युनिटी है उनको स्ट्रांग रहने के लिए बताया है। और टेरा का जो return form will be sight to be behold, we are here to stay and we are gonna keep making noise. So ये यहाँ पर अभी ये बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं इसको रिकवर करने में थोड़ा बहुत ये लोग कामयाब होने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। Terra focus he always oriented itself around the long term horizon and another setback this may similar to last year we will not deter the lunatics, short term stumble do not define what you can accomplish. ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि यहाँ पर लोगों को बता रहे हैं कि आप लोग थोड़ा धैर्य रखिए, यहाँ पर घबराने की ज़रूरत है नहीं। लेकिन क्या कुछ ऐसा इनका प्लान है, क्या क्या कुछ निकल के आता है वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सबसे पहले चलते हैं गाइस, इसका जो स्टेबल कॉइन है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, टेरा यूएसटी के बारे में। आप देख सकते हैं ये जो स्टेबल कॉइन का मतलब क्या होता है, यानी कि ये पैक्ड होता है डॉलर के प्राइस के साथ में, यानी कि इसका जो वैल्यू है वो फ्लैक्चुएशन डॉलर से नीचे आना नहीं चाहिए, यानी कि तकरीबन समान होना चाहिए, यानी कि एक डॉलर इक्वल टू एक टेरा यूएसटी, यानी कि यूएसटी जो है वो होना चाहिए। बट यहाँ पर इसका प्राइस जो है वो तकरीबन आधे से भी आधा गिर करके थर्टी फोर पे पॉइंट थर्टी फोर पे आ गया, यानी कि इसका प्राइस जो यहाँ पे वन डॉलर होना चाहिए था या तो फिर नाइन्टी यहाँ पर जीरो पॉइंट नाइन्टी के आसपास में होना चाहिए था, वो यहाँ पर फॉल हुआ। और ये थोड़ा बहुत फॉल नहीं हुआ, पूरी तरीके से फॉल हुआ। अगर आप इसका स्टेबिलिटी को आप चेक करेंगे पिछले कुछ आप एक साल से भी चेक करेंगे तो यहाँ पर इन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी मेंटेन करी, लेकिन यहाँ पर ऐसा क्या कुछ हुआ जो पूरी तरीके से ये नीचे गिर गया है, इसके बारे में कुछ भी कहना मुश्किल है अभी। तो यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ये टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर में। अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं, अगर रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं और मैं भी रेकमेंड नहीं करूँगा। सो, अभी आप ये जो प्राइस देख रहे हैं Gate.io पे, यहाँ पर 1.73 है और तकरीबन 94% यहाँ पर ये डाउन जा चुका है। तो अगर आप बाय करना भी चाहते हैं तो Gate.io पर जाकर के बाय कर सकते हैं। यहाँ पर ट्रेडिंग वॉल्यूम काफ़ी अच्छा चल रहा है यहाँ पर, और लोग फटाफट से buy and sell buy and sell भी कर रहे हैं। सो, देखने वाली बात होगी कि लोग यहाँ पे प्रॉफिट कर रहे हैं या फिर लॉस कर रहे हैं, वो आगे आने वाला जो टाइम है वही बताएगा। लेकिन फिलहाल जो आरएसआई का यहाँ पर जो सिंबल है वो तो बिल्कुल पूरी तरीके से बियरिश है और यहाँ पर कुछ कहा नहीं जा सकता है कि ये अभी और कितना नीचे जाएगा, क्योंकि इसके प्राइस में अगर हम लोग देखेंगे ऑल टाइम के प्राइस को, तो इसका जो ऑल टाइम का जो प्राइस स्टार्ट हुआ था जीरो पॉइंट थ्री टू या फिर इस तरह से स्टार्ट हुआ था। आप यहाँ पर देख सकते हो एक डॉलर से स्टार्टिंग में स्टार्ट हुआ था, तो ये एक डॉलर के आसपास में अभी ये वापस पहुँच गया, यानी कि अपने उसी लेवल पे पहुँच गया। सो यहाँ से यहाँ तक रिवर रिकवर करने में इनको कितना और टाइम लगेगा ये बिल्कुल भी कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और इसके वजह से, टेरा के वजह से क्रिप्टो मार्केट में काफ़ी ज़्यादा फियर भी है लोगों में, और जो ट्रस्ट है क्रिप्टो को लेकर के वो भी काफ़ी ज़्यादा कम होगा। सो गाइज यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा पेशेंस भी रखना पड़ेगा। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा यहाँ पे बहुत ज़्यादा, क्योंकि अभी कुछ भी कहना मुश्किल है कि ये आगे ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पर इनको बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि एक छोटा मोटा इशूज़ नहीं है। अभी तक जो कोई भी स्टेबल कॉइन है इतना नीचे नहीं गिरा है। ये फर्स्ट टाइम इन आप कह सकते हो कि क्रिप्टो के हिस्ट्री में ऐसा हुआ है कि इतना नीचे जा कर के गिरा है टेरेरियम सॉरी लूना। सो इसके बारे में और भी आपको क्या लगता है वो आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि इनके साथ में एक्चुअली में हुआ क्या है। कुछ लोग तो ये भी बता रहे हैं कि एक दो ऐसे वॉलेट है जहाँ पर काफ़ी मैसिव अमाउंट में यहाँ पर टेरा यूएसडी जो है वो ट्रांसफ़र हुआ है, जिसकी वजह से ऐसा कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिला है। सो गाइस ये आप इस चार्ट को यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं। यहाँ पे कोशिश भी की गई इनको रिकवर करने की, बट यहाँ पर फेल हुए हैं। तो देखने वाली बात होगी आगे आने वाले टाइम में क्या कुछ हो सकता है। बाय करना चाहते हैं Gate.io पे जाएं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। बाकी क्या कुछ लगता है आपको इसके बारे में आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye bye.